सब्सक्राइब करिए technicalstudyte चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करिए।
आज का हम इस टॉपिक में wall क्या है, wall का types क्या होती हैं, तो उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो आइए हम इस टॉपिक में wall के ऊपर डिस्कस करते हैं। देखिए wall क्या है, जैसे आपको टॉपिक देखकर ही समझ में आ जाएगा wall है वहाँ पे। तो देखिए wall क्या है। A wall is a vertical inclined or the horizontal member which separate the two room or area. देखिए wall क्या है, एक वर्टिकल और इंक्लाइंड और हॉरिजॉन्टल मेंबर है। बिल्डिंग का क्या है, ये बिल्डिंग का क्या है, वर्टिकल इंक्लाइंड और हॉरिजॉन्टल मेंबर है, जो क्या करती है, दो रूम और दो एरिया को क्या करती है, सेपरेट करने में मदद करती है। तो आप आइए हम समझते हैं वो wall. देखिए wall का जो आप इस फिगर में देख रहे हैं, ये wall है और क्या करती है, दो एरिया को सेपरेट करने में मदद करती है। देखिए जैसे मैं ये नोट पे यहाँ दिया हूँ, यहाँ पे हम देख सकते हैं, और wall should may be load bearing और विदाउट load bearing. देखिए wall जो होती है वो क्या है, लोड को रिसिस्ट भी कर सकता है और लोड को रिसिस्ट भी नहीं भी कर सकता है। तो देखिए हम आइए समझते हैं, यहाँ पे मैंने लिखा हो दो रूम। देख, देखिए जैसे कोई आपका क्या हो, बड़े से हॉल हो, कोई बड़े से हॉल हो, कोई बड़े से रूम हो, तो आप क्या करिए वहाँ पे एक wall, एक वर्टिकल मेंबर प्रोवाइड कर दीजिए, और या इंक्लाइंड मेंबर कोई, कोई भी हो, तो क्या होगी, वर्टिकल मेंबर जब वहाँ पे प्रोवाइड कर दोगे क्या होगा, वो दोनों रूम सेपरेट हो जाएगा। जैसे आप फिगर में देख रहे हैं, वो, वो क्या हो जाएगी, सेपरेट हो जाएगी। और जो सेपरेट करती है वो क्या है, वही wall है। वो wall डिफरेंस टाइप का हो सकता है, अलग अलग मटेरियल से बन सकता है, जैसे ब्रिक का भी हो सकता है, ब्रिक का हो सकता है, मेटल सीट का हो सकता है, GLASS का हो सकता है, फाइबर का हो सकता है, किसी भी हो सकता है। तो उन चीज़ पे ध्यान रखिए। देखिए wall क्या है, एक वर्टिकल मेंबर होता है जो क्या करती है, दो रूम को या दो सेपरेट एरिया को क्या करती है, सेपरेट करती है। तो देखिए यहाँ पे फिगर में दिया हूँ क्या है, दो एरिया को ये सेपरेट कर रही है। देखिए जैसे कोई प-, एक मेरे पास कोई सिंगल एरिया है, देखिए यहाँ पे, ठीक है। तो क्या करेंगे, वहाँ पे हम wall प्रोवाइड जब कर देंगे बीच में, तो क्या होगा, ये एरिया क्या हो जाएगी, सेपरेट हो जाएगी, यानी कि दो एरिया में डिवाइड हो जाएगी। तो वा-, wall का काम क्या है, दो एरिया में डिवाइड कर देना, ठीक है। तो आइए हम चलते हैं wall का types. देखिए wall का अलग-अलग types होता है, जैसे इसका अलग-अलग बनावट होता है, अलग-अलग डिजाइन होता है wall का। तो आइए हम पहले चलते हैं according to material. देखिए जैसे मटेरियल होता है, सिविल इंजीनियरिंग मटेरियल आप जानते होंगे, कंक्रीट जैसे हो गया, सीमेंट हो गया, सैंड हो गया, एग्रीगेट हो गया, ये सारे क्या होती है, इसका मटेरियल होता है। तो इसके बेसिस पे क्या है, wall का टाइप है, अलग-अलग मटेरियल के बेसिस पर अलग इसका टाइप है। और दूसरा क्या है, according to load bearing. देखिए load bearing के बेसिस पे भी इसका टाइप है, तो इन चीज़ को हम डिस्कस करेंगे।
तो पहले हम जान लेते हैं according to material. देखिए according to material, देखिए according to material wall का टाइप ये अलग अलग टाइप है। देखिए ये मैं छोटा छोटे से यानी कि ये जो मेरा ये टाइप से मैं मोटे मोटे तौर पर बता रहा हूँ, ठीक है। इसका पार्ट टू में इसमें डीपली एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। और according to load bearing wall का क्या टाइप है, उसका कहाँ पे यूज होता है, वो सारी चीज़ को हम पार्ट टू या थ्री में हम वहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। wall का टाइप है क्या, brick masonary wall हो गया, जैसे आपका होलो सीमेंट concrete wall हो गया। देखिए brick masonary wall की जो रेगुलर हम डेली यूज में करते हैं, जो आप फिगर में देख रहे हैं, वो क्या है, brick masonary wall है। देखिए brick masonary wall ज़्यादातर construction में भी यूज हो रहा है, बहुत फेमस है ये brick masonary wall, तो इसको आप जान लेना बहुत ज़रूरी होता है brick masonary wall. और दूसरा आप देख रहे हैं होलो सीमेंट concrete wall, जैसे आप इस फिगर में देख रहे हैं। देखिए hollow hollow cement concrete wall होता है, ये आर्किटेक्ट पॉइंट ऑफ से यानी कि दिखने में बहुत अच्छा लगता है। ये wall क्या होती है, देखिए ये, ये wall जो है वो load bearing, यानी कि ये wall है जो लोड को ज़्यादा रिसिस्ट नहीं करती, इसका स्ट्रेंथ बहुत वीक होता है as compare brick masonry wall, फिर भी इसको load bearing की कैटेगरी में आप रख सकते हैं, ठीक है ना। और तीसरा क्या है, RCC wall. देखिए RCC wall अब हाल फिलहाल बहुत यूज होने लगी है, लेकिन बहुत पुराने भी यूज होता था। RCC जो wall होता है वो कहाँ पे प्रोवाइड होता है, जैसे वाटर साइड एरिया है जहाँ पे आपको ज़्यादा wall में स्ट्रेंथ लाना है, वहाँ पे आप क्या करिए RCC wall कर दीजिए, ठीक है। क्या है, fibre cement sheeting wall. देखिए fibre cement sheeting wall जो आप फिगर में देख रहे हैं, ये क्या है, ये fibre cement यानी कि fibre cement से ये बनता है, यानी कि जो पतले सीमेंट का होता है ये फैक्ट्री में बन के आती है और क्या करती है वहाँ पे इंस्टॉल कर देती है। fibre cement पतले से लेयर होता है जो दो अधिक एरिया को सेपरेट कर देती है। और तीसरा ये क्या है, glass metal sheet wall. देखिए ये तो बहुत फेमस है, glass का wall, मेटल का wall, ये आप कहीं भी एरिया पे नॉर्मल नॉर्मली आपका टेम्प्रोरी काम चलाना हो तो वहाँ पे ये wall देकर आप कम पैसा में आप क्या कर सकते हैं, उसको टेम्प्रोरी काम चला सकते हैं, दो एरिया को सेपरेट कर सकते हैं, जैसे आप फिगर में देख रहे हैं। देखिए brick masonary wall को कैसे हम कैलकुलेट करेंगे उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हो। जैसे wall construction करेंगे उसमें कितना नंबर ऑफ ब्रिक आएगी, क्या क्या क्वांटिटी आएगी, उसका वीडियो ऑलरेडी बन चुका है। according to material ये जितना सारा wall है इसके और डीपली में एक्सप्लेन करेंगे आने वाली नेक्स्ट पार्ट टू में। और according to load bearing wall का और types क्या है इनको भी हम जानेंगे डीपली।